नमस्कार, मैं doctor Aradhana Chauhan, Sahyadri group of hospitals में Neurologist की तरह कार्यरत हूँ। आज हम बात करने वाले हैं Epilepsy के बारे में, जिसे हम आमतौर पर मिर्गी या तो मिर्गी का झटका इस तरह से जानते हैं, fits भी कहा जा सकता है। इस बारे में बहुत सारे मिथ्स हैं जिसके बारे में हम आज बात करेंगे। तो शुरुआत करते हैं fits से ही। आमतौर पर जब हम किसी को पूछते हैं फिट फिट आई है क्या, फिट मतलब क्या, तो लोग कहते हैं आ, हाथ पैर झाड़ना, आ, पैर tight हो जाना, आँख सफ़ेद हो जाना, मुंह से झाग आना, इसे आमतौर पर लोग फिट कहते हैं। यस, ये फिट है, लेकिन कई और तरह की भी fits होती है जो आम लोगों को पता नहीं है। जैसे कि बात करते करते चुप हो जाना अचानक से, response नहीं देना, एक हाथ या एक पैर ही tight हो जाना, या तो सिर्फ एक हाथ में झटके आना, या तो सिर्फ फेस के ऊपर कुछ twinching जैसे सेंसेशन होना, यही ये भी कुछ प्रकार के fits है जिसे हम partial seizures कहते हैं। सो, जब भी हम किसी को पूछते हैं फिट आई, तो ये लोग एक्सेप्ट नहीं कर पाते कि ये वाली भी इस तरह की भी फिट होती है। सो, आपको समझना चाहिए कि इस तरह की भी फिट होती है। नंबर टू, काफ़ी लोग ऐसे कहते हैं कि फिट जो है वो एक मानसिक बीमारी है। जी नहीं, फिट ये बिल्कुल भी मानसिक बीमारी नहीं है। ये जो है वो न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है जिसकी ट्रीटमेंट लेने से विथ मेडिसिन्स पेशेंट ठीक होता है। तीसरी बात ये है, काफ़ी लोगों को ऐसा लगता है कि फिट के दवाइयाँ शुरू होने के बाद वो कभी बंद नहीं होती। आ, नहीं, ऐसा नहीं है। 70 टू 75% पेशेंट्स में दवाई लेने के बाद ये बीमारी ठीक होती है। कुछ बहुत ही कम पेशेंट्स रहते हैं जिसे आजीवन ट्रीटमेंट चालू रहती है, या आजकल कुछ सर्जिकल ऑप्शंस भी दिए जा सकते हैं ऐसे पेशेंट्स को। अ, अगली बात यह है कि कभी हम पेशेंट्स को पूछते हैं कि अगर फिट का दौरा आपने देखा तो क्या करते हैं। हमारे यहाँ पे सब लोग कहते हैं कि हाथ में कोई लोहे की चीज़ दे दो, या तो आ, कुछ जूता या सॉक्स जैसे, या तो लहसुन या तो फिर अनियन, ऐसा कुछ सूंघा दो तो जो है फिट का जो झटका है वो शांत हो जाता है। नहीं, ऐसा नहीं होता। आप ऐसा कीजिए भी मत, क्योंकि नॉर्मली जो भी फिट का दौरा आता है वो अपने आप दो से तीन मिनट में कम हो जाता है। तो उसी दौरान अगर आपने इनमें से कोई चीज़ें की हैं तो आपको लगता है कि ऐसी चीज़ें करने की वजह से वो फिट का दौरा शांत हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। और नॉर्मली भी कोई भी फिट का दौरा जो है वो दो से तीन मिनट पे अपने आप शांत हो जाता है। तो जो कोई ऐसा फिट का दौरा देख रहा है उसे क्या करना चाहिए? जब आप ऐसा पेशेंट देखें जिसको फिट आ रही है तो आप उस पेशेंट को जस्ट टर्न कर दीजिए कोई भी साइड में, राइट साइड या लेफ़्ट साइड, और ताकि और ये ध्यान रखिए कि पेशेंट को कोई चोट ना आए। बस आपको इतना ही करना है, दो से तीन मिनट रुक जाइए, फिट का जो दौरा है वो अपने आप शांत हो जाएगा। अगली बात यह है कि लोगों में ऐसी भ्रांति है कि फिट का जो दौरा है या तो फिट की जो बीमारी है वो हेरिडिटरी होती है, कि एक पीढ़ी से अगले पीढ़ी पे जा सकती है। मोस्ट ऑफ द पेशेंट्स जो हम देखते हैं उनमें कोई फैमिली हिस्ट्री नहीं मिलती और बहुत बार पेशेंट को पहली बार फिट आई होती है पूरे फैमिली में। सो, ऐसा मत सोचिए कि किसी फैमिली से ही ये बीमारी एक एक फैमिली से दूसरे फैमिली में या तो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन पे ट्रांसमिट हो रही है। मोस्टली इसी वजह से लोग शादी करने के लिए भी डर जाते हैं कि किसी लड़के को या किसी लड़की को अगर फिट की बीमारी है तो डर जाते हैं कि कहीं उनकी बीमारी उनके बच्चों में तो नहीं आएगी। ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये जो पेशेंट्स हैं वो बिल्कुल भी नॉर्मल प्रेगनेंसी कैरी कर सकते हैं, नॉर्मल बच्चे को डिलीवर कर सकते हैं। सिर्फ प्रेगनेंसी प्लान करने के पहले आपको जो भी डॉक्टर आपके ट्रीटिंग डॉक्टर हैं उनसे कंसल्ट करिए, वो आपकी जो दवाइयाँ हैं उसमें कुछ चेंजेस करेंगे जो मदर के लिए और उनके बेबी के लिए सेफ़ हो। कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स हमने इसमें दिए हैं। अगर आपको इस बारे में और कुछ जानकारी चाहिए तो हमें कांटेक्ट कीजिए, हम उसके जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। Thank you.